चिन्दवारा जले के चांद शित्र में पैंचन नदी में दूबने से दूसर के भाईयों की मौतु गई हाथा बुदवार दुपहर तीन बचे का है पुलिस के मताबिक दोनों के श्यवों को रस्क्यू कर नदी से बाहर निकाल लिया गया है पुस्ट मौटम के लिए भेच दिया गया है पताय ज़ा रहा है लमपूरी निवासी अखलेश अपने भाई सिवेश के साथ नदी में नहाने गया हुआ था इसी दौरान छोटी को बचाने के चक्कर में बड़ा भाई भी दूब गया पास के केतों में काम कर रहे कि सानू ने इसकी जानकारी परिजन को दी ट्याई के मताबिक बुदवार दुफैर को अखलेश और उसका भाई सिवेश पैंच नदी में नहाने के लिए गया था सिवेश नहाने के दौरान नदी में गहराई में चला गया सिवेश को तेरना नहीं आता था इसलिए वह दूबने लगा तबी किनारे पर खड़ा उसका भाई अखलेश भी नदी में पूद गया और उससे बचाने का प्रयास करने लगा लेकिन एक दूसरे को बचाने के चक्तल में दोनों की ही कहराई में चले गए और दोनों नदी में डूब गए किसी वेक्तीर ने फोन से बताया था कि दो लड़के ग्राम रमपुरी के नदी में पैंस नदी में नात इस सब्ब पानी में डूब गए हैं इस सुशना पर तदकाल मोके पर आकर उनकी इस्तानी गोता खोर तलास कराई गई तोनों की डेड वाडी मिल गई हैं जिसमें एक का नाम अखलेश वीके और दूसरे का नाम स्वेद वीके हैं पर क्राई झा जा झाया